और गाइस, जावा को आगे बढ़ाते हुए अब हम लोग आगे बात करेंगे। हमने प्रेसिडेंस और एसोसिएटिविटी की काफ़ी बात करी थी इस वाले वीडियो में और आप लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी आया, सबको समझ में आ गया। काफ़ी लोगों ने कहा कि यार मुझे ये बात पहले नहीं पता थी एंड I am happy कि मैं बता पाया आपको। अब आज के वीडियो का जो मुद्दा है वो है resulting data type after arithmetic operation. बहुत सिंपल सी चीज़ है, मैं बताता हूँ क्या है। देखो, कभी भी आप जावा में कोई भी पीस ऑफ कोड लिख रहे हो, ठीक है, अगर आपने एक एक्सप्रेशन लिखा 73 प्लस 118, ठीक है, अब जब ये लिटरल्स ऐड होके इवैल्यूएट होंगे तो उसका टाइप क्या होगा, मैं बताता हूँ आप लोगों को। मेरे कहने का मतलब क्या है, एक फाइल बनाता हूँ यहाँ पर और ये मेरा वीडियो नंबर 10 है, तो मैं सी डब्ल्यू एच अंडर स्कोर दस लिख दूंगा। उससे होगा क्या ना, थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ पर मैं जब देता हूँ कोड तो मेरे लिए आसानी हो जाएगी। और मैं यहाँ पर लिखूँगा रिजल्टिंग डेटा टाइप, और इससे यहाँ पर एक ऑटोमेटिकली मेरी जावा क्लास बन जाएगी और मैं यहाँ पर मेन फंक्शन जो है वो लिख लूँगा और इसके अंदर मैं अपनी कोडिंग करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा int a is equal to six fifty four plus six. अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि जो ए होगा, जो ए होगा उसके अंदर रिजल्टिंग डेटा टाइप क्या आएगा, वो एक इंटीजर ही आएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक इंटीजर लिटरल और एक इंटीजर लिटरल इस तरह से जोड़ा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर आऊँ वापस से अपने नोट्स में, तो आप लोग देखो यहाँ पर मैंने एक टेबल बना रखी है जो कि समराइज़ करती है रिजल्टिंग डेटा टाइप्स किसी भी arithmetic operation के बाद। जैसे कि मान लो आपका arithmetic operation होता है एक बाइट और शॉर्ट में, ठीक है, तो जो रिजल्ट होगा वो एक इंट होगा, ठीक है, वो एक इंटीजर लिटरल होगा। तो बाइट प्लस शॉर्ट का रिजल्ट एक इंटीजर होगा, शॉर्ट प्लस इंट का रिजल्ट एक इंटीजर होगा, लॉन्ग प्लस फोल्ट फ्लोट का रिजल्ट एक फ्लोट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मान लो मैंने यहाँ पर एक फ्लोट लिखा, float a is equal to six point five four plus six लिखा है यहाँ पर। आ, ये जो था ये एक डबल है बाय डिफ़ॉल्ट, अगर मैं इसको फ्लोट कर दूँ तो देखा आपने एक रेड कलर की लाइन आ रही थी वो चली गई। वो क्यों आई थी पहले मैं बताऊंगा अभी थोड़ी देर में क्यों आई थी। लेकिन मैं यहाँ पर अभी क्या करूँगा, int a is equal to, अगर मैं एक इंट प्लस इंट कर दूँ तो क्या होगा, एक इंट में इवैल्यूएट होगी वो पूरी चीज़, यानी कि या तो मैं 49 लिख दूँ या मैं ये लिख दूँ, बात बराबर है, ठीक है। ये तो समझ में आता है, बहुत ही क्लियर है। तो कभी भी आपके पास एक बाइट है, एक बाइट वेरिएबल है, एक शॉर्ट वेरिएबल है, तो रिजल्ट जो होगा उन दोनों के सम का वो इंट आएगा, ठीक है। एक शॉर्ट वेरिएबल है, एक इंट वेरिएबल है, उन दोनों को जोड़ोगे तो रिजल्ट इंट आएगा। तो अगर मैं यहाँ पर बना ही दूँ byte x is equal to five और मैं यहाँ पर लिख दूँ int y is equal to six और मैं लिख दूँ यहाँ पर Short z is equal to eight, कुछ इस तरह से अगर मैं लिख दूँ यहाँ पर, तो आप लोग देखो कि जब मैं int a is equal to y plus z करूँगा कुछ इस तरह से, तो आठ छः चौदह आएगा। ये चीज़ बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड लगती है देखते हुए, लेकिन अगर मैं यहाँ पर float b is equal to कुछ इस तरह से लिखूँ, मैं इसमें x ऐड कर दूँ, तो क्योंकि ये एक फ्लोटिंग पॉइंट लिटरल है इसीलिए ये पूरा जो ओवरऑल एक्सप्रेशन होगा वो एक फ्लोट में वैल्यूएट होगा। तो ये टेबल आप रेफर कर सकते हो। बाइट और शॉर्ट को ऐड करोगे इंट बनेगा, शॉर्ट इंट का इंट, लॉन्ग फ्लोट का फ्लोट बनेगा, इंट फ्लोट का भी फ्लोट बनेगा, और कैर और इंट का एक इंट बनेगा, कैर और शॉर्ट का इंट बनेगा, लॉन्ग प्लस डबल का डबल बनेगा, और फ्लोट प्लस डबल का जो है वो डबल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बी फॉर बाइट है, एस फॉर शॉर्ट है, आई फॉर इंटीजर है, एल फॉर लॉन्ग है, एफ फॉर फ्लोट है, डी फॉर डबल है और सी फॉर कैरेक्टर है, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये काम करता है और आप लोग जो है इसके आ, सारे का सारा कोड जो है वो लिख के देख सकते हो। मैं यहाँ पर आपको बी को साउट करके दिखा देता हूँ। साउट मतलब system dot out dot print L N, right click करके हमेशा रन करना, क्योंकि जब पहली बार आप लोग रन करते हो तो राइट क्लिक करके रन करोगे तब आपके यहाँ पर ये आ जाएगा। फिर उसके बाद आप यहाँ क्लिक करके भी रन कर सकते हो। 11.54 आ रहा है क्योंकि 6.54 प्लस 5 यहाँ पर 11.54 मेरा आएगा, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई आपको, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। हाँ, थोड़ा सा आपको याद रखना है, बट मैं याद रखने का तरीका बता देता हूँ कि कभी भी किसी भी इंटीजर टाइप का आपके पास कोई वेरिएबल है तो वो तो इंटीजर में इवैल्यूएट होगा आपस में जब उसमें arithmetic operation कराया जाएगा तो। लेकिन अगर लॉन्ग और फ्लोट है जैसे हमारे पास, तो फ्लोट जो है उसमें डेसिमल होता है इसलिए वो फ्लोट में वैल्यूएट होगा। डबल जो होता है वो फ्लोट से बड़ा होता है, इसलिए अगर आप फ्लोट और डबल का भी कराओगे तो डबल आएगा, लॉन्ग डबल में डबल आएगा। कोई भी फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है, डेसिमल वाला नंबर और एक इंटीजर है, चाहे वो लॉन्ग क्यों ना हो, आपका वो इवैल्यूएट होगा arithmetic operation के बाद जो आपका फ्लोटिंग पॉइंट वाला जो उसमें सबसे बड़ा Data Type है, जैसे कि लॉन्ग डबल में डबल बड़ा है तो डबल में इवैल्यूएट होगा। तो इस तरह से आप इस टेबल को याद रख सकते हो, बट मैंने नोट्स में आप लोगों के लिए समराइज़ कर दिया है एंड I hope कि आपने ये तो डाउनलोड कर ही लिए होंगे। मैं सिस्टमेटिक इनको चढ़ा दूंगा साइट पे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है यहाँ पर। अब यहाँ पर Increment और Decrement Operators की बात कर लेते हैं, ठीक है। ये तो आपको आ गया समझ में। अब मैं Increment और Decrement Operators की बात करना चाहता हूँ। यहाँ मैं लिख देता हूँ Increment and Decrement Operators. अब ये एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत कम लोगों को समझ में आती है, बट जिसको समझ में आती है उसके दिमाग में बैठ जाती है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि इसको ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ पूरा, ठीक है। आप लोग हटा के कमेंट चला लेना, आपको चलाना होगा तो, ठीक है। मैं Increment और Decrement ऑपरेटर के लिए लिख रहा हूँ। मान लो मैंने यहाँ पर लिखा int i is equal to fifty six, ठीक है। अब अगर मैं system dot out dot print L N i plus plus करूँ, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पर, पहले आई प्रिंट हो जाएगा और उसके बाद Increment हो जाएगा। यानी कि अभी मैं इस प्रोग्राम को रन करूँ तो आई की वैल्यू क्या होगी, 56 ही रहेगी, ठीक है।
और मैं इसको रन कर रहा हूँ और 56 ही है आई की value, no surprises, no surprises at all, ठीक है। अगर मैं इसी चीज़ को रेप्लिकेट करूँ और सिर्फ आई को भी यहाँ पर प्रिंट करूँ तो 57 आएगा, ठीक है। अब लोग यहाँ पर देखो, मैं आपको दिखाता हूँ 57 आ रहा है, देखो इसका रिजल्ट 57 आ रहा है। अब मैं इन दोनों लाइंस को रेप्लिकेट करूँगा और यहाँ पर जहाँ पर मैंने आई प्लस प्लस लिखा था वहाँ मैं प्लस प्लस आई कर दूंगा, और जैसे मैं प्लस प्लस आई करूँगा, अब वो देखो यहाँ पर 58 हो गया ये, तो यहाँ पर देखो, अ, 56 था, 56 ही प्रिंट हुआ। इस लाइन पर यहाँ पर 56 प्रिंट हुआ, सॉरी 57 प्रिंट हुआ, क्योंकि इसके बाद 57 हो गई आई की वैल्यू। इसके बाद यहाँ पर पहले प्लस हुई, फिर उसके बाद 58 हो गई और यहाँ भी 58। अब मैं समझाता हूँ यार ये सब कैसे हुआ, ठीक है, थोड़ा क्लैरिटी लेके आता हूँ। देखो आई की वैल्यू 56 थी, ठीक है। जब मैं आई प्लस प्लस लिखता हूँ तब मैं बेसिकली ये कह रहा हूँ कि पहले आई को प्रिंट करो फिर Increment करो। इनफैक्ट एक अच्छा टर्म जो मैं यूज़ कर सकता हूँ वो ये होगा कि पहले आई को यूज़ करो, ज़रूरी नहीं है वो प्रिंट ही हो रहा हो, वो एक असाइनमेंट भी हो सकता है, आप कुछ इस तरह से भी लिख सकते हो। तो आई पहले यूज़ होगा फिर Increment होगा। अगर आपने लिखा int b is equal to i plus plus, तो पहले आई यूज़ हो जाएगा, यानी कि b के अंदर 56 आएगा और उसके बाद क्या होगा, आई की वैल्यू Increment हो जाएगी, यानी कि आई की वैल्यू 57 हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आई की वैल्यू यूज़ होगी, उसके बाद Increment होगी, लेकिन प्लस प्लस आई करता हूँ तो पहले आई की वैल्यू Increment होगी, यानी कि पहले 56 का 57 बन जाएगा आई, उसके बाद यूज़ होगा। यानी कि अगर मैंने यहाँ पर, मैं इसको ज़रा ऐसे कर देता हूँ, अगर मैंने यहाँ पर int b is equal to i plus plus कर दिया तो क्या होगा, यहाँ पर लिख देता हूँ first b is assigned i then i is incremented, ठीक है। पहले b के अंदर i आ जाएगा, फिर उसके बाद i Increment हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से काम करेगा। लेकिन अगर मैंने यही चीज़ प्लस प्लस आई कर दी होती, यानी कि अगर मैं कुछ इस तरह से कर दूं, मैं एक काम करता हूँ, कंफ्यूजन क्रिएट ना हो इसलिए j is equal to sixty seven कर देता हूँ और यहाँ पर int c is equal to j plus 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 j करता हूँ, ठीक है। अभी क्या होगा, पहले j Increment होगा, तो मैं इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पे पेस्ट करके लिखूँगा first j is incremented then, यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ, और ये यहाँ पर मैं पूरा आलस मोड में आ गया हूँ, पूरा कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। First I is in fact j है ये, तो first j is incremented then c is assign j, ठीक है। देख रहे हो आप यहाँ पे सबसे पहले j Increment हो जाएगा, यानी कि j की वैल्यू 68 हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद c is equal to j हो जाएगा। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ब्रैकेट में कि भाई ये 68 आएगी वैल्यू, और यहाँ पर क्या होगी, आई में 56 आएगी, ठीक है, क्योंकि पहले असाइनमेंट हो रहा है। तो समझ रहे हो ना आप, जब आई प्लस प्लस लिखोगे तो पहले आई यूज़ होगा फिर Increment होगा, और अगर प्लस प्लस आई या प्लस प्लस जे लिखोगे तो पहले Increment हो जाएगा फिर यूज़ हो जाएगा। अब वो यूज़ कहीं भी हो सकता है, असाइनमेंट में हो सकता है, आपका वो use system dot out dot print L N के बीच में हो सकता है। तो यार यूज़ तो कितनी तरह से हो सकता है, वो चीज़ तो जो है मतलब आप लोगों को समझनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपका ये असाइनमेंट इस तरह से ही हो रहा हो, आपका सिर्फ प्रिंट ही हो रहा हो, और भी ऑप्शंस हैं, और भी आप चीज़ें कर सकते हो। एक arithmetic operation के बीच में ये पाया जा सकता है, तो आप वहाँ पर डिसीजन ले सकते हो कि पहले आपको Increment करना है या फिर पहले आप लोगों को उसको वैल्यू को यूज़ करना है, ठीक है। तो अगर जे प्लस प्लस है तो पहले जे की वैल्यू यूज़ होगी फिर जे Increment हो जाएगा, लेकिन अगर प्लस प्लस जे लिखा है तो पहले जे Increment होगा फिर जे की वैल्यू यूज़ होगी। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल सही सही एकदम सटीक लिखा हुआ है कि भाई ये Increment ऑपरेटर है और माइनस माइनस वाले बिल्कुल उसी तरह काम करते हैं, ये Decrement ऑपरेटर है। अगर आपने ए माइनस माइनस लिखा तो ए के अंदर एक जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो एक क्विक क्विज आप लोगों के लिए कि आप ट्राई करें Increment और Decrement Operators को एक जावा वेरिएबल में, और अगर आप ऐसा करोगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी। तो ज़रूर करो यार इसको ट्राई, Increment और Decrement ऑपरेटर जावा वेरिएबल के अंदर। आप सबसे पहले वैल्यू को ए प्लस प्लस करोगे तो यूज़ करोगे, फिर Increment होगी, प्लस प्लस ए में पहले Increment होगी फिर वैल्यू यूज़ होगी, ठीक है। तो ये था हमारे एक क्विक क्विज जो कि आपको करनी थी और मैंने यहाँ पर समराइज़ करके नोट्स में लिख दिया, क्योंकि नोट्स यार मैं परफेक्ट एकदम आप लोगों के लिए बनाना चाहता हूँ, ठीक है। अब एक क्विक क्विज और है यहाँ पर, what will be the value of the following expression, y is equal to seven है तो x is equal to plus plus y multiply by eight. तो यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा, तो इसको सॉल्व करने के लिए आप लोग वो टेबल देखोगे जो कि मैंने आप लोगों को दी थी। आई होप कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा पिछले वीडियो में से जिसमें मैंने ये आप लोगों को दिखाई थी टेबल। अब यहाँ पर देखो जो प्लस प्लस Increment वाला है ऑपरेटर, वो पहले इवैल्यूएट होगा, उसकी ज़्यादा प्रेसिडेंस है किससे, मल्टीप्लिकेशन से। तो मैं क्या करूँगा, जो प्लस प्लस वाई है, प्लस प्लस वाई जो है वो पहले Increment हो जाएगा, ठीक है। वाई की वैल्यू पहले Increment हो जाएगी। तो एक बार वाई की वैल्यू Increment हो गई तो क्या होगी वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू कुछ इस तरह से एट हो जाएगी। तो और एट मल्टीप्लाई बाई एट क्या हो जाएगा, eight multiply by eight sixty four हो जाएगा, ठीक है। तो एट मल्टीप्लाई बाई एट आपका सिक्सटी फोर हो जाएगा, तो इसकी जो एक्स की वैल्यू है सिक्सटी फोर हो जाएगी। तो हम इस चीज़ को देख भी सकते हैं प्रिंट करके। मैं यहाँ पर सिर्फ आउट करूँगा और यहाँ पर इसको एज इट इज़ उतार दूंगा। मैं y को सेवन कर देता हूँ, मैं यहाँ पर y को सेवन कर देता हूँ, int y is equal to seven, और यहाँ पर मैंने लिखा था y plus plus multiply by eight, ठीक है, यही लिखा था ना, if I am not wrong, yes यही लिखा था, plus plus y multiply by eight था यार, प्लस प्लस Plus plus y multiply by eight हाँ तो अब मुझे देखना है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। तो मैं इसको रन कर लूँगा इस तरह से और देखो 64 होगी, बिल्कुल सही मैंने निकाली। तो ये सब चीज़ें इस तरह से काम करती हैं। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि यार कैरेक्टर पे ये चीज़ कैसे काम करती है। तो एक कैर सी एच अगर मैं बना लूँ और is equal to small a कर दूँ और उसके बाद मैं साउट करके सी एच प्लस प्लस कर दूँ, ठीक है, यहाँ पे प्लस प्लस सी एच करता हूँ in fact plus plus C H करूँगा तो सबसे पहले कैरेक्टर Increment होगा, फिर प्रिंट होगा। तो मुझे पता चल जाएगा कि Increment होने के बाद क्या वैल्यू प्रिंट हो रही है। तो देखो ए का बी हो गया, ठीक है, तो ए की वैल्यू जो है वो बी हो जानी है और कैरेक्टर जो है इस तरह से Increment होते हैं जावा के अंदर। तो बेसिकली जो यूनिकोड होता है इसका किसी भी कैरेक्टर का अगर आपने प्लस प्लस कर दिया तो उसकी वैल्यू एक से Increment हो जाती है और आपका जो कैरेक्टर है वो ए का बी, बी का सी, सी का डी हो जाएगा। और आप यूनिकोड जो आपकी मैपिंग है उसको देख सकते हो इंटरनेट पर सर्च करके। So that was all about increment decrement operator और रिजल्टिंग Data Type एक arithmetic operation के बाद। आई होप कि ये ऑपरेटर वाला ये लेसन आपको समझ में आ गया होगा। मैं सारी की सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी तरह से कंपाइल करके सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बट यार मुझे जब वीडियो अपलोड करने के बाद थोड़ा टाइम लग जाता है ये सब करने में, तो थोड़ा सा मुझे टाइम दिया करो। मैं नोट्स सब कुछ आप लोगों को डाल के दे दूँगा। और आई होप कि आप लोग को ये जावा की सीरीज़ अच्छी लग रही है। अगर आपको ये जावा के ट्यूटोरियल्स अच्छे लग रहे हैं और आपको ये फ़ायदेमंद लग रहे हैं तो मैं चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ यार इस जावा की playlist को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इंस्टाग्राम पे अगर आप लोग शेयर करेंगे तो मुझे दिल से खुशी होगी और आप लोग मुझे टैग करोगे तो मैं वापस से आपकी स्टोरी ज़रूर लगाऊंगा। सारी स्टोरीज़ मैंने कल की लगा दी थी, तो आप अगर टैग करते हो तो मैं आपकी स्टोरी वापस से ज़रूर लगाऊंगा। Thank you so much guys for watching this video. इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना and I will see you next time.